अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम आपके साथ mandi की recipe शेयर करेंगे। इससे पहले हम आपके साथ Mandi Masala और mandi की chutney की recipe शेयर कर चुके हैं। इसका लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। Mandi बनाने के लिए हमें जिन अज्जा की ज़रूरत है उसके लिए हमें चाहिए 2 सब्ज़ इलायची, 1 teaspoon लाल मिर्च, हाफ़ teaspoon हल्दी और 2 सूखे लीमू चाहिए। आप ये 3 भी ले सकते हैं। और 4 से 5 अदद हमें सब्ज़ मिर्चें चाहिए, 2 लौंग, नमक हस्बे ज़ायका, Ginger powder हाफ़ teaspoon और दालचीनी की 2 छोटी सी स्टिक्स भी हमें चाहिए। और ये 2 चीज़ें Optional हैं, अजवाइन और सौंफ दोनों हाफ़ हाफ़ teaspoon लेनी है, आप स्किप भी कर सकते हैं। ये mandi का वो मसाला है जो हमने तैयार किया था और इसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। इसको हमने चिकन पर लगाकर चिकन को मैरिनेट होने के लिए 3 से 4 घंटे के लिए छोड़ देना है। और चिकन के बड़े-बड़े पीस लेने हैं, एक मुर्गी के 4 टुकड़े कर लें तो वो ज़्यादा मुनासिब रहेंगे। और इसमें से थोड़ा सा मसाला हम बचा लेंगे चावलों के लिए। यहाँ पर आपने हाफ कप तेल लेना है, आप चाहें तो बटर भी ले सकते हैं। और इसमें अच्छी तरह से चॉप किया हुआ एक दरमियाने साइज़ का प्याज लेना है और इस प्याज को ब्राउन नहीं करना, इसको सिर्फ इतना पकाना है कि ये ट्रांसपेरेंट ही रहे और ये अच्छी तरह से सौते हो जाए। इसको थोड़ा सा हिलाने के बाद इसमें खड़े मसाले जो हैं वो हम डाल देंगे, जिनमें दालचीनी, सब्ज़ इलायची और लौंग शामिल है। थोड़ी देर के लिए इन मसालों और प्याज को एक साथ पकाएंगे, इतना ही पकाएंगे कि प्याज अपना रंग तब्दील ना करे। इसके बाद हम इसमें चिकन डाल देंगे जिसे हमने मैरिनेट होने के लिए रखा था। और चिकन की हम अच्छी तरह से भुनाई करेंगे ताकि इसमें से हर तरह की स्मेल जो है वो ख़त्म हो जाए और इसमें से जो ब्लड निकल रहा है वो भी ख़त्म हो जाए। ये हमने कैंडल जलाई है ताकि मसालों की स्मेल जो है वो बाकी घर में ना फैले। और फिर यहाँ पर हमने पाउडर मसाला जात जो हैं वो भी इसमें शामिल कर देने हैं और इसको अच्छी तरह से हिला लेना है ताकि तमाम मसाले जो हैं वो चिकन पर अच्छी तरह से लग जाएं। और इस चिकन की हमने अच्छी तरह से भुनाई करनी है और इसको ढकना देकर भी पकाना है और गाहे बगाहे ढकना उतार कर हिलाते रहना है ताकि चिकन नीचे ना लगे। इतने में हमने अवन को भी प्री हीट होने के लिए छोड़ दिया है 275 पर, क्योंकि हमने इस चिकन को बेक भी करना है। जब चिकन की अच्छी तरह से 10 से 12 मिनट के लिए भुनाई हो जाए तो इसमें पानी डाल देना है। इसमें पानी इतना डालना है जितना आप नॉर्मल चावलों में डालते हैं और 1 कप जो मेरे हाथ में था वो एक्स्ट्रा डालना है चिकन के गलने के लिए। और साथ ही सौंफ और अजवाइन भी डाल देनी है। और इसको ये 2 लीमू जो हमने लिए थे सूखे हुए उनको भगो कर रखना है, फिर उनको शामिल करना है। और साथ ही सब्ज़ मिर्चें, ये आप चाहें तो ना भी डालें अगर आप इसमें हल्का मसाला रखना चाहते हैं, हल्की मिर्च रखना चाहते हैं तो।
और इसको जब उबाल आ जाए उसके 10 से 12 मिनट तक पकने दें और फिर उसके बाद चिकन को इस पानी में से ये निकाल लें ताकि इस पानी में चावल डाले जा सकें और इस चिकन को हम बेक करेंगे। और इसके अंदर से चिकन निकालने के बाद जब हम चावल डालेंगे तो हम mandi का वो मसाला जो हमने बचा कर रखा था वो भी चावलों के साथ ही डाल देंगे और थोड़ा सा मसाला हम चिकन पर स्प्रिंकल भी करेंगे और उस पर ऑयल भी लगाएंगे। यहाँ पर हमने ये मसाला जो है उसको शामिल कर दिया है और 2 सब्ज़ मिर्चें सिर्फ जायके के लिए शामिल की हैं ताकि उनकी खुशबू आ जाए। यहाँ चावल को पकने के लिए छोड़ दिया है और इस चिकन पर हमने पहले मसाला स्प्रिंकल किया है, फिर हम इस पर ऑयल ब्रश कर देंगे ताकि इसकी नमी जो है वो अंदर ही लॉक हो जाए और चिकन जो है वो अच्छी तरह से अंदर से नरम रहे और जूसी रहे। अगर हम इस पर ऑयल नहीं लगाएंगे तो चिकन जूसी नहीं रहेगा, बल्कि वो जब हम बेक करेंगे तो ड्राई हो जाएगा। और चिकन को 275 पर 10 से 12 मिनट के लिए बेक करना है ताकि इस पर अच्छा सा कलर आ जाए। और दोबारा से इसको चावलों के ऊपर रख देना है जब चावल दम के लिए तैयार हों। और दम आपने अपने हिसाब से देना है। हमने यहाँ 8 से 10 मिनट के लिए चावलों को दम दिया था। सारी बोटियाँ जो हैं वो हम इसके ऊपर रख देंगे और इसको दम लगा देंगे ताकि चिकन ऊपर से कलरफुल और नरम हो जाए। इसके बाद जब आपने चावलों को खोलना है तो पहले ऊपर से सारे चिकन को उठा लेना है, फिर चावलों को खोलना है। इस तरह से चावल जो हैं वो सही रहेंगे। और ये चावल तैयार हैं। शुक्रिया।